हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि tribhuj का अंतः कोण का मान और tribhuj का बाह्य कोण का मान को कैसे निकाला जाता है। देखिए यहाँ पर एक tribhuj दिया हुआ है, इसका अंतः कोण का मान को निकालना है। देखिए जब भी आप अंतः कोण का मान को निकालते हैं तो आपको हमेशा याद रखना है कि tribhuj का जो अंतः कोण का मान होगा वह होगा 180 डिग्री। अब देखिए इस प्रश्न को हल करने के लिए यहाँ पर जो भी प्रश्न में दिया हुआ है इसको हम लोग सबसे पहले लिखेंगे। यहाँ पर देखिए कोण ए का जो मान है वह है 30 डिग्री, तो यहाँ पर लिखेंगे कोण ए बराबर 30 डिग्री। इसके बाद देखिए कोण बी जो है वह है 90 डिग्री और यहाँ पर देखिए कोण सी जो है उसका मान है एक्स, यानी देखिए आपको एक्स का मान को निकालना है। देखिए इसको निकालने के लिए यहाँ पर देखिए जो भी कोण है इसका आपको मान को आपस में जोड़ना है। तो यहाँ पर लिखेंगे कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी। देखिए यह तीनों कोण के मान को जोड़ने पर 180 डिग्री के बराबर आना चाहिए, क्योंकि देखिए tribhuj का अंतः कोण का जो मान होता है वह होता है 180 डिग्री। देखिए यहाँ पर कोण ए के जगह पर यहाँ पर लिखेंगे 30 डिग्री। इसके बाद देखिए प्लस में है कोण बी, इसका देखिए मान दिया हुआ है 90 डिग्री और यहाँ पर देखिए प्लस में है कोण सी का मान, यहाँ पर देखिए एक्स है और इसके बराबर में देखिए यहाँ पर है 180 डिग्री। यहाँ पर देखिए 30 डिग्री और 90 डिग्री को जोड़ेंगे, देखिए यह हो जाएगा 120 डिग्री और यहाँ देखिए प्लस में है एक्स और इसके बराबर में देखिए है 180 डिग्री। देखिए इधर जो 120 डिग्री है यह है प्लस में, बराबर के उस पर जाएगा तो यह हो जाएगा माइनस में। अब देखिए हम लोग यहाँ पर 180 डिग्री में से 120 डिग्री को घटाएंगे तो यह आ जाएगा 60 डिग्री। यानी देखिए यह जो कोण एक्स है इसका मान हो जाएगा 60 डिग्री। देखिए अगर इसको आपको चेक करना है तो अगर आप यह अंतः कोण के मान को जोड़ते हैं तो यह 180 डिग्री के बराबर आ जाएगा। जैसे देखिए यहाँ पर 90 है, 60 और 30 को जोड़े तो यह हो जाएगा 90। यानी देखिए 90 और 90 को जोड़े तो वह 180 डिग्री के बराबर आ जाएगा। तो चलिए अब हम लोग सीख लेते हैं कि tribhuj के बाह्य कोण का मान को कैसे निकाला जाता है। तो देख सकते हैं पर दूसरा प्रश्न है, इस प्रश्न में tribhuj का बाह्य कोण का मान को निकालना है।
देखिए आपको हमेशा याद रखना है कि tribhuj का जो बाह्य कोण का मान होता है वह होता है 360 डिग्री। यहाँ पर देखिए जो प्रश्न में दिया हुआ है इसको हम लोग सबसे पहले लिखेंगे। यहाँ पर देखिए कोण ए का जो मान है वह है 130 डिग्री। इसके बाद देखिए कोण बी का जो मान है वह है 120 डिग्री। इसके बाद देखिए यहाँ पर कोण सी का जो मान है वह है एक्स। तो देखिए हम लोग सबसे पहले यह तीनों कोण के मान को आपस में जोड़ेंगे, यानी यहाँ पर लिखेंगे कोण ए प्लस कोण बी प्लस कोण सी, यह होना चाहिए 360 डिग्री के बराबर। अब देखिए यहाँ पर जो भी मान है इसको यहाँ पर हम लोग लिखेंगे। देखिए कोण ए का जो मान है वह है 130 डिग्री। इसके बाद देखिए कोण बी का जो मान है वह है 120 डिग्री। यहाँ पर देखिए कोण सी का जो मान है वह है एक्स और इसके बराबर में देखिए यहाँ पर है 360 डिग्री। अब देखिए हम लोग 130 को और 120 को जोड़ेंगे तो यह हो जाएगा 250 डिग्री। और यहाँ पर देखिए प्लस में है एक्स और इसके बराबर में देखिए है 360 डिग्री। इधर देखिए 250 डिग्री जो है वह प्लस में बराबर के उस पर जाएगा तो यह संख्या हो जाएगा माइनस में। अब देखिए हम लोग 360 में से 250 डिग्री को घटाएंगे तो देखिए इसको घटाने के लिए यहाँ पर देखिए है जीरो, जीरो में से जीरो घट करके यह बचेगा जीरो। छः में से पाँच घटने पर यह बचेगा एक, तीन में से दो घटने पर यह भी बचेगा एक। यानी देखिए एक्स का जो मान निकल करके आया वह हो गया 110 डिग्री। यानी देखिए यह जो कोण है इसका मान होगा 110 डिग्री। अगर देखिए आप सभी बाह्य कोण के मान को जोड़ते हैं तो वह 360 डिग्री के बराबर आएगा। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि tribhuj का अंतः कोण का मान और tribhuj का बाह्य कोण का मान को कैसे निकाला जाता है।